Hello friends, कैसे हो? तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लोभान के बारे में। जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि मैं थ्री टाइप्स में जो है लोभान रखा हुआ हूँ और किस तरीके से हम इसे अगरबत्ती में यूज़ में लेंगे और एक्चुअल में जो सही लोभान है वो क्या होता है। और तो सबसे पहले आप देख रहे हो कि ये सामने जो मैं रखा हुआ हूँ एक लोभान जो कि स्टिकी फॉर्म में होता है, मतलब आप देखोगे तो ये पत्थर जैसे दिखेगा आपको, जैसे संगमरमर की पत्थर होती है उसी टाइप की आपको ये दिखेगी। और ये जो है आर्टिफिशियल जिसे लोग तैयार करते हैं वो ये वाली लोभान है। एक्चुअल में ये सही लोभान नहीं है और जो रियल लोभान होती है उसकी कीमत काफ़ी महंगी होती है। और ये मार्केट की जो लोभान होती है वो आर्टिफिशियल, ऐसा मान सकते हैं कि इसमें कुछ जो है लोभान, सही लोभान की मात्रा इसमें मिली होती है और इसे तैयार किया जाता है। जैसा कि आप देख रहे हो तो इस टाइप की ये लोभान आती है। और जो रियल लोभान होती है वो काफ़ी महंगी होती है और उसको ख़रीदना थोड़ा सा मुश्किल है। तो और उसके बाद आप देखोगे कि एक पाउडर्स मैं रखा हुआ हूँ, पाउडर के रूप में जो है लोभान मैं रखा हुआ हूँ और इसे अभी ही मैंने इसे ग्राइंड किया है जो स्टिकी फॉर्म में था उसे। और अभी जो है इसका पाउडर्स आपको मार्केट्स में भी अवेलेबल होगा, लेकिन वो आ, उसकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती है। उससे अच्छा आप जो है मार्केट, अपने लोकल मार्केट से जो लोभान है वो ख़रीद लो, उसे ग्राइंड कर लो और पाउडर आप बना लो और उसे आप अगरबत्ती में यूज़ कर सकते हो। तो पाउडर्स जो है इसमें कोई कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं होता और इसमें जो खुशबू है, फ्रेगनेंस है, वो भी उतना ही होगा जितना स्टिकी फॉर्म में होगा। इसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं आते हैं। और ये पूरी तरीके से पाउडर्स जो है बन चुकी है। और तीसरी चीज़ है ऑयल बेस। ऑयल बेस लोभान आप जानते ही होंगे अगर आप अगरबत्ती के बिज़नेस में काम करते हो। और ये भी वैसे क्वालिटी इसकी अच्छी है। ये एरोकेम कुछ कंपनीज़ की लोभान है, लोभान परफ्यूम, और ज़्यादातर मैं इसे ही यूज़ करता हूँ और रिज़ल्ट इसका मेरे ख्याल से सही है। और इसमें लोभान टाइप की एक अच्छी खुशबू होती है जो कि ऑयल बेस होती है। ये भी रियल लोभान नहीं होता, इसे कुछ आर्टिफिशियल्स और केमिकल्स का यूज़ करके बनाया जाता है। तो ये हो गए हमारे थ्री टाइप्स के लोभान और इसे हम इम्प्लीमेंट करेंगे अपने अगरबत्ती प्रीमिक्स पाउडर में। आ, जैसा कि मैंने पिछली टाइम आपको बताया हुआ था कि जैसा कि आपको पिछले समय मैंने इसका कुछ फॉर्मूलेशन और रेशियो आपको बताया हुआ था कि आपको लोभान अगरबत्ती किस तरीके से बनानी है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके प्रीमिक्स पाउडर के बारे में, क्योंकि पिछले टाइम जो है मैंने इसका रेशियो ही बताया था, तो आज आपको पूरा जो है प्रूफ करके ही बताऊंगा कि आपको किस किस पाउडर्स का कितने कितने रेशियो में ऐड करना है और जो है आपके मशीन में ये किस तरीके से प्रोडक्शन होगा। तो वीडियो में आप पूरा बने रहिए और वीडियो पूरा ज़रूर देखिए।